नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel fantasy cricket clash में। आज हम बात करेंगे जो सेकंड टी ट्वेंटी मुकाबला होने वाला है, जो कि खेला जाएगा वेस्ट इंडीज और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों वेस्ट इंडीज भी आपके लिए टी ट्वेंटी में कहीं भी पीछे नहीं है। हाँ, वनडे में या टेस्ट में इतना अच्छा खेल नहीं दिखाया हो, लेकिन टी ट्वेंटी में वेस्ट इंडीज कहीं भी पीछे नहीं है। लास्ट मुकाबले में भी आपने देखा होगा। तो दोस्तों सभी के बारे में सिलसिलेवार चर्चा करेंगे, आपके लिए कौन बेस्ट हो सकता है और किसको आज आज आप अपनी टीम में रख सकते हो और किसको अवॉइड कर कर चल सकते हो। तो चलिए बात करेंगे दोस्तों सबसे पहले Telegram के बारे में। जो भाई भी अभी तक नए हैं और Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया, ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। यहाँ पर आपके लिए फ्री गिव अवे मिलने वाला है। उसके बाद आफ्टर टॉस अपडेट Telegram पर मिलेगी और small league plus grand league के बेस्ट कॉम्बिनेशन भी आपके लिए हमारे Telegram चैनल पर ही मिलने वाले हैं। तो आप हमारा Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लें, लिंक आपको Telegram के वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले वेन्यू के बारे में। तो आप यहाँ पर देखोगे एडिलेड ओवल में मुकाबला खेले जाने वाला है। आमतौर पर अच्छा स्कोरिंग विकेट ऐसे माना जाता है। आप देखोगे टोटल अंतर्राष्ट्रीय मैचों के बारे में बात करें टी ट्वेंटी के, तो हुए हैं ग्यारह मुकाबले। पहले बल्लेबाजी करती हुई छह मुकाबले और सेकंड बल्लेबाजी करती हुई पांच मुकाबले। मतलब टॉस ज्यादा मैटर नहीं करेगा। जी हाँ दोस्तों, टॉस ज्यादा मैटर नहीं करेगा। लेकिन यदि आप देखोगे एवरेज तो 165 आता है। आज के हिसाब से जो टी ट्वेंटी हो रहा हो ना, आपने देखा होगा पहले आज से तीन या चार साल पहले, आ, तीन साल पहले, चार साल पहले मत जाइएगा, तीन साल पहले 165 बहुत मुश्किल से स्कोर बनता था। मतलब 165 नहीं, आ, बड़ी मुश्किल से स्कोर बनता था। आजकल 200 और 200 प्लस का ट्रेंड आ गया है। चाहे दोस्तों वो आ, कोई सी आ, देश की लीग हो या फिर दोस्तों हो आपके लिए आ, कोई अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट हो रहा हो। लास्ट मुकाबले में भी आपने देखा 200 बना और फिर सेकंड टीम ने भी 200 बनाया, सेकंड बल्लेबाजी कर दो। यहाँ पर यदि बात की जाए पेस बॉलर 65%, चूंकि ऑस्ट्रेलिया के विकेट है तो पेस बॉलर का डोमिनेशन तो आपके लिए देखने को मिल जाएगा, ये तो विदाउट हेजिटेशन है, तो इसमें तो आप टेंशन लेना नहीं है। उसके बाद आप देखोगे वेन्यू पर स्कोरिंग पैटर्न 150 और 150 से नीचे तीन बार स्कोर देखने को मिला है, 150 टू 169 चार बार, 170 टू 189 तीन बार और 190 अबव एक बार स्कोर देखने को मिला है। मेरा अनुमान है ऑस्ट्रेलिया यदि पहले बल्लेबाजी करेगी तो आपकी एक बार फिर दोस्तों 200 और 200 प्लस स्कोर देखने को मिल जाएगा। लेकिन यदि वेस्ट इंडीज पहले बल्लेबाजी करती है ना, तो वेस्ट इंडीज को प्रिडिक्ट करना तो मुश्किल है, स्पेशली दोस्तों टी ट्वेंटी में। पता चले कि 120 भी बना दिए और पता चला 200, 220 से भी ज्यादा स्कोर बना दिया, तो ये वेस्ट इंडीज की टीम है। हालांकि अभी वेस्ट इंडीज की काफी स्ट्रॉन्ग टीम है और अच्छी टीम है। अब हम बात करेंगे जो वेन्यू पर रिसेंट मुकाबले खेले गए हैं वो आप देख लीजिएगा। यहाँ पर आप देखोगे हॉबर्ट हरिकेन्स एक सौ छियासठ बनाए और एडिलेड स्ट्राइकर ने एक सौ अड़सठ बनाकर चेस किया। छह छह विकेट पेस बॉलर और स्पिनर को मिला।
फिर आप देखोगे पर्थ स्कॉचर्स ने एक सौ तिरपन बनाए, एक सौ चौवन बनाकर चेस किया। एडिलेड स्ट्राइकर ने तीन विकेट स्पिनर तो पेस बॉलर सॉरी स्पिनर को पांच विकेट और पेस बॉलर को मात्र तीन विकेट मिले। अगला मुकाबला यदि आप देखोगे तो एडिलेड स्ट्राइकर्स ने दो सौ पांच बनाए और दो सौ ग्यारह बनाकर उसे चेस किया। यहां पर आप देखोगे दो विकेट पेस बॉलर तो स्पिनर को चार विकेट और <clears throat> दोस्तों सिडनी थंडर ने दो सौ बनाए तो दो सौ पांच बनाकर उसे चेस किया। यहां पर भी पेस बॉलर सात विकेट तो स्पिनर को तीन विकेट, मतलब तीन मुकाबलों में यदि आप देखोगे ना तो स्पिनर हावी हुए हैं। और दोस्तों जो डोमेस्टिक मुकाबले यदि आप लास्ट के चारों के चार मुकाबले देखोगे ना तो सेकंड बल्लेबाजी करते हुए टीम ने विन किए हैं। तो संभवतः जो टीम टॉस जीतेगी वो सेकंड बल्लेबाजी भी कर सकती है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय में ऐसा कुछ नहीं लगा। ये डोमेस्टिक टूर्नामेंट है उसके मैंने आपके लिए मुकाबले दिखाए। तो चलिए अब, अब हम बात करेंगे यहाँ पर माई फेवलिन के बारे में। एक भाई का कमेंट आया था कि गिव अवे कहाँ मिलेगा, आप डाउनलोड कर लीजिएगा, आपको गिव अवे मैं माई फेवलिन पर उपलब्ध करा दूंगा। यदि आप राज वन टू थ्री कोड डालते हो ना तो आपके लिए स्पेशली और भी बहुत सारे बेनिफिट मिलने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों क्या होगा, आ, <clears throat> इस पर आपके लिए लोएस्ट एंट्री फीस मिलेगी, एक से दो मिनट में आपके लिए बैंक विड्रॉ मिल जाएंगे और दोस्तों लो कंपटीशन मिलेगा और जीएसटी नहीं देना है, आपकी तरफ से जीएसटी हम देने वाले हैं, तो आप बिंदास खेलिएगा, कोई टेंशन नहीं है। आप डाउनलोड कर सकते हो, अच्छा लगे तो डाउनलोड कर दीजिएगा, अदरवाइज मत करिएगा, मैं आप पर कोई प्रेशर नहीं बना रहा हूं। तो चलिए अब हम बात करेंगे सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया की संभावित ग्यारह बैटिंग ऑर्डर लास्ट परफॉर्मेंस के बारे में। तो आप देखोगे सबसे पहले डेविड वार्नर जॉश इंग्लिस के साथ ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। यहां पर David Warner seventy run, head to head भी यदि आप देखोगे डेविड वार्नर चवालीस का एवरेज है और वेन्यू पर तो सत्तावन का एवरेज है ही है। तो कुल मिलाकर डेविड वार्नर आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है और कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की बेस्ट चॉइस हो जाता है। जॉश इंग्लिस थर्टी नाइन का स्कोर किया और जॉश इंग्लिस मेरे हिसाब से ग्रैंड लीग में आपके लिए आज के मुकाबले में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में बहुत अच्छा ऑप्शन हो जाएगा। हेड टू हेड एक मुकाबला खेला है, उनतालीस रन यही वाला मुकाबला है और वेन्यू पर इन्होंने खेला नहीं। मिचेल मार्श लास्ट मुकाबले में इन्हें कोविड था, जी हाँ दोस्तों कोविड था और कैप्टन भी है और कोविड भी था, लेकिन फिर भी ये मुकाबला खेले और ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया। आप इन्हें बिल्कुल डेफिनेटली अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो जाएंगे। सोलह रन लास्ट मुकाबले में बनाए थे, चूंकि बीमार थे तो बीमार हम समझते हैं कि बीमार कोई सी भी बीमारी हो तो इतना मतलब हंड्रेड परसेंट कोई भी प्लेयर अपना नहीं दे पाता। हेड टू हेड आप देखोगे उनतीस का एवरेज है, वेन्यू पर फोर्टी फाइव का एवरेज है, ठीक ठाक परफॉर्मेंस इनका है। उसके बाद आप देखो ग्लेन मैक्सवेल दस रन और एक विकेट। दोस्तों ग्लेन मैक्सवेल की रेल यदि चल गई तो बहुत लंबी चलती है और यदि नहीं चली ना तो बिल्कुल फ्लॉप भी हो जाती है। तो कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन तो ये भी आपके लिए बेस्ट हो जाएगा, लेकिन याद रखिएगा इनके साथ एक रिस्क हमेशा रहेगा। ग्लेन मैक्सवेल को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देने में रिस्क हमेशा रहता है। यदि आप यहां पर देखोगे हेड टू हेड पांच मुकाबलों में छियालीस रन है, एक विकेट है। वेन्यू पर दो मुकाबलों में एक सौ दस, एक सौ सोलह रन है, मतलब <clears throat> एक सौ सोलह का ही इनका स्ट्राइक रेट है। तो बिल्कुल डेफिनेटली आपके लिए अच्छा प्लेयर हो जाता है। मार्कस स्टोइनिस दोस्तों हार्ड हिटर ये अच्छे हैं।
मार्कस स्टोइनिस अच्छी हार्ड हिटिंग करते हैं, लेकिन ग्लेन मैक्सवेल की तरह विकेट पर रुक ए भी नहीं पा रहे हैं। हेड टू हेड आप देख, सॉरी यहाँ पर नौ रन दो विकेट, तो आप इन्हें अपनी टीम में तो ट्राई कर सकते हो कि हम गेंदबाजी करते हैं, अच्छी गेंदबाजी करते हैं। लास्ट मुकाबले में तीन ओवर इन्होंने गेंदबाजी की थी और दो विकेट इन्होंने निकाले थे। हेड टू हेड आप देखोगे तो एक ही मुकाबला है, वेन्यू पर एक मुकाबला पच्चीस रन जीरो विकेट है। Tim David as a finisher बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे, सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है, स्मॉल लीग में आप इन्हें ट्राई मत करिएगा। सेम कंडीशन मैथ्यू वाडे के साथ है, इक्कीस रन इन्होंने भी बनाए थे। सीन एबट ये आपके लिए इंपॉर्टेंट गेंदबाज हो जाते हैं, भले ही लास्ट मुकाबले में एक विकेट दिख रहा हो, लेकिन आपके लिए विकेट निकालते हैं और डेथ ओवर में भी करेंगे और शुरुआत में भी गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। हेड टू हेड आप देखोगे एक ही मुकाबला है, वेन्यू पर खेला नहीं है अंतर्राष्ट्रीय मुकाबला। वहां पर देखोगे एडम जैम्पा तीन विकेट निकाले। दोस्तों एडम जैम्पा ऑस्ट्रेलिया के अंदर यदि गेंदबाजी करते हैं ना तो हमेशा विकेट निकालते हैं, आपने देखा होगा और इस चीज को आपने नोटिस भी किया होगा। तो एडम जैम्पा आपके लिए इंपोर्टेंट हो सकते हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। हेड टू हेड आठ मुकाबले में छह विकेट हैं, वेन्यू पर तीन मुकाबलों में आठ विकेट हैं। हेड टू हेड तो इतना अच्छा नहीं है, लेकिन वेन्यू पर बहुत अच्छा इनका है। बैरन ड्रॉप एक विकेट मिला, लेकिन इससे ज्यादा विकेट निकालने की क्वालिटी रखते हैं। उसके बाद आप देखोगे <clears throat> सॉरी जॉश हेजलवुड विकेट इन्हें नहीं मिला। हेड टू हेड आठ मुकाबलों में बारह विकेट हैं, वेन्यू पर एक मुकाबले में दो विकेट हैं। यदि इनकी ओर से ऑस्ट्रेलिया की ओर से इंपोर्टेंट बल्लेबाज के बारे में या इंपोर्टेंट प्लेयर्स के बारे में चर्चा की जाए ना, तो सबसे पहले आप एक और दो, यदि ये दोनों प्लेयर हटा दोगे ना, एक ग्रैंड लीग के हिसाब से अच्छे हैं, स्मॉल लीग के हिसाब से अच्छे नहीं है, तो सारे के सारे इंपोर्टेंट हैं, चाहे वो वार्नर हो या जॉश इंग्लिस हो, मिचेल मार्श हो, ग्लेन मैक्सवेल हो, मार्कस स्टोइनिस हो। एबॉट भी अच्छा ऑप्शन है, एडम जैम्पा भी ठीक ऑप्शन है, बैरन ड्रॉप भी और जोश हेजलवुड भी, तो ये सारे के सारे अच्छे ऑप्शन हैं। लेकिन इनमें से भी इनमें से भी यदि दोस्तों हम टॉप ऑप्शन छांट के रखें तो एक एबॉट हो जाएंगे, एक दो तीन चार और पांच ये तो रहेंगे। उसके बाद एबॉट भी आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो जाएंगे और दोस्तों बैरन ड्रॉप, ये आप सात ऑप्शन इनकी तरफ से लेकर चल सकते हो। थोड़ा गला बैठ रहा है दोस्तों, उसके लिए मैं माफी चाहूंगा, आप बीमारी है थोड़ी, मैं कोशिश करूंगा अच्छा हो जाए नेक्स्ट वीडियो से। उसके बाद यदि आप देखोगे आप वेस्ट इंडीज की तरफ से, वेस्ट इंडीज की तरफ से मैंने बताया कि चली तो सुपरफास्ट है और नहीं चली तो पैसेंजर से भी बुरा हाल है इनका। ओपनर दोनों ने अच्छा किया, चाहे वो ब्रेंडन किंग हो और या जॉनसन चार्ल्स हो। आप ब्रेंडन किंग का हेड टू हेड दो मुकाबले पैंतीस रन है, आ, <clears throat> इस मुकाबले से पहले का स्टेट्स है दोस्तों, और वेन्यू पर इनका कोई मुकाबला नहीं हुआ है। जॉनसन चार्ल्स आप देखोगे यहाँ पर इन्होंने बनाए बयालीस रन, हेड टू हेड सात मुकाबले एक सौ छिहत्तर रन और दोस्तों इनके हैं पच्चीस का एवरेज है। निकलस पूरन ये इंपोर्टेंट प्लेयर है, हालांकि इन्होंने स्कोर नहीं किया, लेकिन निकलस पूरन इंपोर्टेंट ऑप्शन है, डेफिनेटली आप निकलस पूरन को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो।
कर सकते हो। आप देखोगे हेड टू हेड सॉरी अठारह रन उन्होंने लास्ट मुकाबले में बनाए और टीम को साधने की कोशिश की थी और आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो जाएगा ग्रैंड लीग में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के। हेड टू हेड आप देखोगे आठ मुकाबले में 104 रन है, सत्रह का इनका एवरेज है। उसके बाद रामबन पॉवेल जो कि टीम के कैप्टन है और चौदह रन जीरो विकेट, एक ही एक या दो ओवर गेंदबाजी इन्होंने की थी। हेड टू हेड दो दो मुकाबले हैं, पच्चीस रन बारह का एवरेज है। से होप इनकी थोड़ी टॉप ऑर्डर में जगह बनती है, यहाँ पर जगह नहीं बनती। यदि टॉप ऑर्डर में इनसे बल्लेबाजी कराई जाएगी निकलस पूरन की जगह और निकलस पूरन को से होप की जगह, तो मेरे हिसाब से इनका टीम मैनेजमेंट का थोड़ा ठीक ठाक रहेगा दोस्तों। अब देखोगे आप यहाँ पर आंद्रे रसल, आ, रसल तीन विकेट जरूर निकाले, वो भी डेथ ओवर में मिले और डेथ ओवर में आपके लिए गेंदबाजी करते हुए भी नजर आ जाएंगे। रसल ने तीन विकेट निकाले और एक रन किया, बल्ले से स्कोर नहीं किया। एवरेज एवरेज ऑप्शन हो जाता है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का। हेड टू हेड नौ मुकाबले एक सौ अड़तालीस रन छह विकेट है, सोलह का एवरेज है, कुछ खास नहीं है दोस्तों एवरेज इनका। उसके बाद आप देखोगे सरफेन रदरफोर्ड ग्रैंड लीग की चॉइस है, रोमारियो शेफर्ड, आप इन्हें अपनी स्मॉल लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो क्योंकि शुरुआत में लगभग दो ओवर गेंदबाजी करेंगे और <clears throat> एक से दो ओवर आपके लिए डेथ ओवर में गेंदबाजी करती हुई नजर ये आ जाएंगे। उसके बाद जेसन होल्डर, यहां पर आप देखोगे नब्बे नंबर पर आकर सोलह गेंदों में चौंतीस रन की इनिंग्स खेली, तो बल्लेबाजी या गेंदबाजी में ऐसा नहीं है इनके पास कमी हो, लेकिन कमी है टेम्परामेंट की। थोड़ी सी वेस्ट इंडीज टीम में टेम्परामेंट की कमी है, अदरवाइज वेस्ट इंडीज जैसी कोई भी टीम नहीं है। यदि आप देखोगे आ, <clears throat> होल्डर का चौंतीस रन एक विकेट, ये भी आपके लिए डेथ ओवर में ज़्यादा गेंदबाजी करेंगे। और इनका देखोगे हेड टू हेड तीन मुकाबले हैं दोस्तों, तीस रन एक विकेट है, दस का एवरेज है। इस मुकाबले से पहले की बात कर रहा हूँ। अकील हुसैन विकेट नहीं मिला आ, दोस्तों, इस मुकाबले में भी शायद विकेट ना मिले। अल्जारी जोसेफ दो विकेट निकाले निकाले डेथ ओवर में ये भी करेंगे और शुरुआत में भी ये गेंदबाजी करेंगे। हेड टू हेड एक मुकाबला दो विकेट है इनके। अब हम बात करेंगे दोस्तों जो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के सेफ ऑप्शन है उनके बारे में। तो सबसे पहले आप सेफ ऑप्शन देख लीजिएगा कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का। आप देखोगे यहाँ पर डेविड वार्नर है, मिचेल मार्श है और आंद्रे रसल को मैंने सेफ ऑप्शन में रखा है। यदि रिस्की ऑप्शन देखोगे तो ग्लेन मैक्सवेल, मेरे हिसाब से ग्लेन मैक्सवेल को भी आप सेफ ऑप्शन में ले जा सकते हो। जेसन होल्डर हैं और निकलस पूरन को, इनको मैंने दोस्तों रिस्की ऑप्शन में अपने में रखा है। आप टेंशन मत लीजिएगा, फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन आपके लिए मैं Telegram पर अपडेट कर दूंगा, आप हमारा Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको Telegram की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब हम बात करेंगे एक जो कॉम्बिनेशन हमने आपके लिए रेडी कर कर रखा है उसके बारे में, तो वो कॉम्बिनेशन आप देख लीजिएगा। सबसे पहले निकलस पूरन है, जॉश इंग्लिस दोनों को मैंने ट्राई किया है। फिर देखोगे डेविड वार्नर, मिचेल मार्श और यहाँ पर ब्रेंडन किंग। अब दोस्तों मैं दो तरीके से टीमें बनेंगे, यदि वेस्ट इंडीज पहले बल्लेबाजी करेगी तो अलग टीम मिलेगी और, और दोस्तों यहाँ पर यदि <clears throat> ऑस्ट्रेलिया पहले बल्लेबाजी करती है तो अलग टीम मिलेगी। इसलिए बोल रहा हूँ आप Telegram जरूर ज्वाइन कर लें, लिंक आपको Telegram की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप देखोगे ऑलराउंडर में आ, मैंने ट्राई किया है आंद्रे रसल, यहाँ पर ग्लेन मैक्सवेल और जेसन होल्डर, इनकी जगह मैं ट्राई कर सकता हूं दोस्तों मार्कस स्टोइनिस को। फाइनल अपडेट आपके लिए Telegram पर मिलेगी, तो आप टेंशन मत लीजिएगा। यहाँ पर आप देखोगे एडम जैम्पा है, सीन एबॉट और अल्जारी जोसेफ को मैंने अपनी टीम में ट्राई किया है। अभी एक मैंने वेल मेंटेन टीम बनाने की कोशिश की है, लेकिन फाइनल अपडेट आपके लिए Telegram पर मिल जाएगी, तो Telegram ज्वाइन करना मत भूलिएगा, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।